दिल्ली के माननीय उपमुख्यमंत्री हैंडसम सिसोदिया नाम से कुख्यात मनीष सिसोदिया के साथ अब तो जेल में जाना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी हो गया है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से दिल्ली के राज्यपाल ने जो सिसोदिया जी को प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत प्रोसिक्यूट करने की परमिशन मांगी थी, वो परमिशन एमएचए ने दे दी है। क्या है पूरा मामला और क्यों जाएँगे सिसोदिया जी जेल, जानेंगे विस्तार से। मामला है 2015 का। एक विजिलेंस डिपार्टमेंट होता है, इसके हेड सिसोदिया जी हैं। तो जब दिल्ली वालों का काट के ये लोग सत्ता में आए थे तो इन्होंने 2015 में उसी विजिलेंस डिपार्टमेंट के अंदर एफबीयू फीडबैक यूनिट नाम का एक डिपार्टमेंट क्रिएट करा था। ये क्या बला है? तो जी एक extra constitutional extra judicial intelligence agency थी। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल क्यों? क्योंकि ये डिपार्टमेंट बनाने के लिए दिल्ली के उपराज्यपाल से कोई परमिशन नहीं ली गई थी। इस एफबीयू में आईबी वगैरह के जो रिटायर्ड लोग थे उनको रखा गया था। इसको बनाने के पीछे कारण दिया गया था कि ये फीडबैक देगी जो यूनिट है सरकार के वेरियस डिपार्टमेंट्स के काम का और स्कीम्स का। इंटेंशन सुन के तो लगता है कि वाह क्या संत आदमी है सिसोदिया जी, पर वामपंथियों की एक अदा होती है, उनके लिए शब्दों के अर्थ वो नहीं होते जो हम जैसे आप जैसे कॉमन लोगों के लिए होते हैं। जैसे अगर कोई वर्ड है तो उसका जो हम मीनिंग मानते हैं वामपंथी उसका ठीक उल्टा मानते हैं। फॉर एग्जाम्पल सेकुलरिज्म को ही ले लो, तो हमारे लिए उसका क्या मीनिंग हुआ, पंथ निरपेक्ष या रिलीजन न्यूट्रल। पर लेफ्टिस्टों के लिए उसका मतलब होता है हिंदू हेट्रेड। ये वर्ड्स के ठीक उल्टा मीनिंग हो जाने को जॉर्ज ऑरवेल न्यू स्पीक कहा करते थे। एफबीयू के बनाने के पीछे का भी रीजन जो दिया गया था वो कुछ ऐसा ही न्यू स्पीक सा था। जब सरजी ने डिपार्टमेंट बनवाया था तो सरकार ने इसको बनाने का रीजन दिया था कि इससे विजिलेंस एस्टेब्लिशमेंट जो है वो मजबूत होगा और relevant information and actionable feedback मिलेगा on working of the various departments, institutions, entities ETC under the jurisdiction of GNCTD. खैर एफबीयू बन गया, अपना काम शुरू कर दिया कि 2016 में डायरेक्टर ऑफ विजिलेंस डिपार्टमेंट के किसी अफसर ने इस डिपार्टमेंट के खिलाफ कंप्लेन दर्ज कराई। उसके बेसिस पे दिल्ली के उपराज्यपाल ने सीबीआई जांच के ऑर्डर दे दिए। जांच में पता चला कि भाई ये डिपार्टमेंट तो किसी और का ही फीडबैक ले दे रहा है, ये तो जी जासूसी हो रही है। और वो भी कोई इक्का दुक्का नहीं, जांच में पता लगा कि फीडबैक यूनिट जो रिपोर्ट्स बना रही है उसमें 60% तो पॉलिटिकल एडवर्सरीज की स्नूपिंग है, यानी विपक्षी पार्टी के नेताओं की जिन अधिकारियों ने दुम हिलाने से मना कर रखा या आनाकानी कर रहे हैं, इन सब की फोन टैपिंग और वो क्या क्या होता है जासूसी में वो जो जो होता है सब कर रहे थे। फीडबैक यूनिट की जो रिपोर्ट्स हैं उनमें अधिकांश रिपोर्ट्स एक्शनेबल फीडबैक या किसी डिपार्टमेंट, इंस्टीट्यूट, एंटिटी ईटीसी में करप्शन पर नहीं है, बल्कि लोगों की पॉलिटिकल एक्टिविटीज, पॉलिटिकल एंटिटीज और उन पॉलिटिकल इश्यूज पर है जिनसे आप पार्टी और बीजेपी के इंटरेस्ट जुड़े हुए हैं। अब देखिए आपको न्यूज स्पीक समझ में आ रहा हो, डिपार्टमेंट बनाते टाइम क्या रीजन दिए थे और डिपार्टमेंट बनने के बाद काम क्या कर रहे थे। यही नहीं, जासूसी तो करवा ही रही थी दिल्ली के arvindkejriwal की सरकार, साथ में पैसे का भी गबन हुआ है, एक करोड़ रुपया पता नहीं कहां घूम गया।
इसके अलावा दो लाख दस हज़ार रुपए के फर्जी बिल भी बना के अंदर ले लिए गए। फर्जी बिल इसलिए क्योंकि जिस फीडबैक यूनिट के नाम पे यह बिल फटा है, उस fbu का कहना है कि हमें तो भैया ये सामान कभी मिला ही नहीं जिसका ये बिल हमारे सर पे फाड़ रहे हो। यही सब चीजें cbi वालों को अपनी जांच में मिली थी, जिसकी रिपोर्ट बना के उन्होंने दिल्ली के उपराज्यपाल महोदय को भेजी थी, जिसके बाद उपराज्यपाल जी ने मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से परमिशन मांगी थी कि भाई माननीय उप मुख्यमंत्री हैंडसम सिसोदिया जी के खिलाफ केस दर्ज करने की परमिशन दी जाए, और वही परमिशन एमएचए ने दे दी है। अब भाई जासूसी करना कराना तो गलत बात है ना सिसोदिया जी, ठीक है भाई आप हैंडसम हो, पर ऐसे थोड़ी ना होता यार कि बिल्कुल ही आप तो खुद को हैंडसम हंक मानने लगे कि कुछ भी कर लोगे। हम्म?
खत्म।
खैर जो लोग हैं भाई, जो कॉमन लोग हैं हम जैसे, आप लोग ये बताएं कि भाई आपने ये खबर कब सुनी पहली बार मीडिया में, या किसी अखबार में इससे रिलेटेड कोई न्यूज़ देखी पढ़ी क्या ये केस के बारे में? ये सब जो चल रहा है तो 2015-16 से ही शुरू हो गया था भाई। वो फर्जी पेगासस नाम का पता नहीं कौन सा सॉफ्टवेयर था जो मोदी ने सबके फोन में डाल दिया था, जिसके बाद सारे लेफ्टिस्ट डॉग्स जो हैं उन्होंने अपनी चूड़ियां तोड़ दी थी कि हाय हाय मोदी जासूसी करवा रहा है, प्राइवेसी का वायलेशन हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। उनमें से किसी ने बताया आपको भाई स्नूपिंग करना प्राइवेसी का उल्लंघन होता है कि नहीं होता, या हैंडसम सिसोदिया करेंगे या कोई नॉन बीजेपी पार्टी का अगर कोई करता है तो वो गुड स्नूपिंग बैड स्नूपिंग जैसा है क्या कि जैसे गुड मुस्लिम बैड मुस्लिम होता है? अगर ऐसा कुछ स्नूपिंग का भी वेरिएंट आ गया तो भाई बता दो। भाई जब सिसोदिया साहब स्नूपिंग करवा रहे थे तो ये जो भक्त बनर्जी बन के घूमता है, चाहे खर्चा पानी शेरवानी या लल्लन टॉप, ये जितने भी हैं, मतलब ये क्या कहते हैं इनको, जो भी मतलब so called speaking truth to the power वाले, इन्होंने कुछ बोला इस पे? इनकी कोई वीडियो वीडियो आई नहीं आई ना भैया। अब जब cbi जांच में कंफर्म हो गया तो ये सारे तो अपने मुंह में फेविक्विक लगा के बैठे हैं भाई, वाए हैं? मैं बताता हूं, क्योंकि साहब केजरीवाल ना बेशक आपको पागल सा दिखता हो, मासूम सा बन के घूमता हो भैया ना, पर यह बहुत बड़ा काइया है, घाघ सातिर टाइप का। केजरीवाल से सातिर शायद ही कोई नेता हो इस देश में। वो तो सामने मोदी है जिसके सामने इस कालनेमी के हथगंडे पकड़ में आ जा रहे हैं, वरना मोदी ना होते पूरी भाजपा को खा जाए बिन डकार लिए और मीडिया में खबर भी ना आने दे। केजरीवाल को बहुत अच्छे से पता है कि कैसे लूटना है और कैसे बचे रहना है, उसे मीडिया मैनेजमेंट आता है। अगर कहूं सबसे बढ़िया मीडिया मैनेजमेंट अगर कोई कर लेता है तो वो arvindkejriwal है, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी और आप सरप्राइज मत होना। आपको क्या लग रहा है ये जो हर दूसरे दिन बधाई हो दिल्ली आपके क्या, हाँ मतलब वही जो तुम सोच रहे हो लग गए हैं वाला एडवर्टाइजमेंट दे देता है, वो यूं ही नहीं देता ये केजरीवाल। वो अखबारों में जो एड छपते हैं वो प्रेस्टिट्यूट्स के मुंह में हड्डी फेंकता है कि चुपचाप दुम हिलाते रहो। ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो मीडिया हाउसेस हैं, इन सबको इनका कट टाइम से पहुंचा देता है कि चुपचाप जो हो रहा है होने दो। बाकी ओवरसाइज शर्ट और पैंट और हवाई चप्पल या सैंडल पहन के फोटो खिंचवाकर जगह जगह चिपकाने को पीआर वाले हैं ही, भेड़िए को भेड़ पोर्ट्रे कर ही देंगे। अगर इंटरनेट नाम का अवतार नहीं होता ना तो केजरीवाल को ये मीडिया के डॉग्स फादर टेरेसा जैसा कुछ घोषित करके हमारा काट चुके होते। पर इतनी आसानी से झूठ बोलकर तो नहीं निकल जाने देंगे हम भी। खैर क्या है, सब थोड़ी ना बिक जाएंगे भाई, कुछ आत्माएं नॉट फॉर सेल होती हैं सर जी।